Hello students, welcome and welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी आपका B.A 3rd year की जो आपकी बुक है म्यूज़िक की, जेनरिक आपका ये सब्जेक्ट है theory of Indian music and folk music of Himachal culture. Code है आपके इस पेपर का MUSA307TH। मेरे पास ये प्रश्न पत्र है आपका 2022 का, आपका ये जो है ये क्वेश्चन पेपर जो है वो मेरे पास है, ठीक है, 2022 का। सो, सबसे पहले जो आपके क्वेश्चन आते हैं वो आपके आते हैं 70 नंबर का आपका ये पेपर है और 70 नंबर में से आपने कोई पाँच को 70 नंबर में आपको जो है वो 7 प्रश्न दिए गए हैं। 7 प्रश्नों में से कोई 5 प्रश्न करने हैं आपने, कुल मिलाकर चौदह चौदह नंबर का एक प्रश्न है आपका। सो, आपका क्वेश्चन आता है सबसे पहला, लोक संगीत को परिभाषित करते हुए हिमाचल प्रदेश के किन्हीं 3 लोक गायन शैलियों का वर्णन कीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले अगर आपको 14 नंबर का प्रश्न आता है तो उसको अटेम्प्ट करने का सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि आप सबसे पहले उस क्वेश्चन का परिचय लिखेंगे, उसके बारे परिचय में आप उस क्वेश्चन के बारे में लिखेंगे, उसके बाद परिचय, परिचय के बाद आप लिखेंगे कि, अ, लोक संगीत का क्या अर्थ होता है। संगीत का अर्थ लिखने के बाद आप दो परिभाषाएं लिखेंगे। परिभाषाएं लिखने के बाद आप लिखेंगे कि लोक संगीत को परिभाषित करते हुए हिमाचल प्रदेश के किन्हीं तीन लोक गायन तीन किन्हीं तीन लोक गायन शैलियों का वर्णन करने से पहले एक फ्लो डायग्राम बनाएंगे। उसमें सेंटर में आप लिखेंगे कि हिमाचल प्रदेश के लोक गायन शैलियाँ और आउटसाइड आप लिखेंगे कि तीन लोक शैलियाँ जो है वो कौन-कौन सी हैं। उनको लिखने के बाद आप तीन लोक शैलियाँ, उसके बाद आप एक एक लोक शैली का जो है वो विस्तार पूर्वक जो है वो वर्णन करेंगे। उनके आप गुण दोष जो है वो नेट से लिख सकते हैं कि इनमें क्या गुण है, ये कहाँ जो है वो प्रसिद्ध है, प्रसिद्धि के कारण क्या है। इस तरह से जो है वो आपका क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट होगा। दूसरा आपका क्वेश्चन है, राग यमन अथवा राग भैरव का संपूर्ण परिचय लिखिए। ठीक है, तो सबसे पहले 14 नंबर का आपका ये प्रश्न है। फिर आता है आपका describe any two from the following in detail, निम्नलिखित में से किन्हीं दो का विस्तृत, विस्तृत वर्णन कीजिए। सहनाई, नगाड़ा, करनाल। ठीक है, किन्हीं दो का जो है वो विस्तार पूर्वक वर्णन करना है। 14 नंबर के लिए वर्णन होना चाहिए, 7-7 मार्क्स के लिए। पेपर में जो है वो सीट्स भी काफ़ी मैटर करती हैं, तो सीट्स जो है वो भरने का प्रयास करना है। ठीक है, फिर आपका क्वेश्चन आता है ताल दादरा कीड़ा और दुगुन लयकारी परिचय सहित लिखिए।
पांचवा प्रश्न है, पंडित सोमदत्त वट्टू का जीवन परिचय लिखिए। चौदह नंबर के लिए आपको केवल और केवल जीवन परिचय आया है। आपको कितनी सीट्स मिलती हैं उसके हिसाब से पेपर जब आप स्टार्ट करेंगे पहले से डिवाइड कर लेंगे कि इतनी सीट्स हैं, इस तरह से आपने जो है वो कवर करना है। क्वेश्चन वो करने की कोशिश करेंगे जिसमें जो है वो अटेम्पटेशन ज़्यादा से ज़्यादा हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको आता है केवल और केवल कि जैसे आपको फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन में से अगर आपने एक डिसाइड करना है तो आप फोर्थ क्वेश्चन डिसाइड कीजिएगा, क्योंकि फोर्थ क्वेश्चन में जो है वो डिस्क्राइब आप अच्छी तरह से कर पाएंगे। और यही फिफ्थ क्वेश्चन की बात, तो इसका जो हम जीवन परिचय लिखिए, सिर्फ और सिर्फ जीवन परिचय के बारे में बताया गया है, तो आप किसी व्यक्ति के जीवन परिचय से जो है वो दस से बारह पेज नहीं भर सकते हैं, ठीक है। फिर आपका आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स, संगीत और संस्कृति पर निबंध लिखिए। वेरी इजी क्वेश्चन, संगीत तथा और संस्कृति पर निबंध लिखिए, इसमें आप इजीली सीट्स भर पाएंगे। और रही बात, सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि परिचय लिखेंगे, परिभाषाएं लिखेंगे, फिर इन दोनों के बीच आप व्याख्या करेंगे, अर्थ बताएंगे संगीत का, फिर उसके बाद आप अर्थ बताएंगे संस्कृति का, इनके बीच संबंध बताएंगे कि इन दोनों के बीच क्या संबंध है, पॉइंट्स में इनके संबंध बताएंगे। जैसे संगीत और संस्कृति एक सिक्के के दो पहलू हैं। संगीत किसी राज्य की संस्कृति को जो है वो प्रदर्शित करता है, दूसरे राज्य में संगीत जो है वो संस्कृति का ही एक हिस्सा है। इस तरह से जो है वो आप उसके पॉइंट्स बनाएंगे, इस इनके बीच सह संबंध को जो है वो बताएंगे, ठीक है। और भी आप बता सकते हैं। फिर आता है संगीत का मानव जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है, विस्तार से व्याख्या करें, परिचय, अर्थ संगीत का, परिभाषाएं संगीत की, फिर उसके बाद आप लिखेंगे संगीत के गुण, फिर उसके पश्चात आप लिखेंगे कि मानव जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है, फ्लो डायग्राम बनाएंगे, इन सेंटर मानव जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है, और साइड में इसके कम से कम दस या बारह पॉइंट जो है वो आप इजीली बना सकते हैं अगर आप पढ़ कर गए हैं। पंद्रह पॉइंट जो है वो अपने अटेम्प्ट करने करने हैं, चौदह नंबर का प्रश्न है, पंद्रह पॉइंट होने ही चाहिए। अगर आपको कोई क्वेश्चन कम आता है तो किसी दूसरे क्वेश्चन पर इतना फोकस कीजिएगा कि जो है वो प्रीवियस क्वेश्चन जो है वो जो है वो उसके मार्क्स जो है वो कवर कर ले, तभी जो है वो आप जो है अच्छे मार्क्स ले पाएंगे। प्रीवियस क्वेश्चन अगर आपको कोई कम आता है तो उसको जो है वो थोड़ा आप रहने दो, जो क्वेश्चन आपको अच्छे से आता है उस पर फोकस करें, उस पर उसको जो है वो अच्छे से लिखने का प्रयास करें। सो स्टूडेंट्स, ये था आपका B.A 3rd year का म्यूज़िक का question paper, theory of Indian music and folk music of Himachal Pradesh. Code है आपकी इस बुक का, जेनरिक की आपकी बुक है MUSA307TH, सत्तर नंबर का आपका ये पेपर था। अगर मेरी वीडियोस आपके लिए थोड़ी भी हेल्पफुल रहती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो शेयर करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें। Thank you, thank you for watching.